Friends, welcome to my YouTube channel. चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि माँ काली अपने भक्तों को किस रूप में दर्शन देती हैं। ये इस विषय पे हम चर्चा करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे मेरा वही पुराना रिक्वेस्ट रहेगा कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ घंटे का बटन दबा ले। जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति माता काली का पूजा अर्चना या उपासना करता है तो माँ काली उस पर अपना दृष्टि बनाए रखती है और यदि उस व्यक्ति को सपने में दुर्गा माँ दिखाई देती है, माँ काली दिखाई देती है तो उसका जीवन धन्य हो जाता है। उसके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ और धन लाभ मिलने वाला होता है, जिस वजह से माँ काली उस व्यक्ति को सपने में दिखाई देती हैं। देवी देवता हमें स्वप्न के माध्यम से हमेशा दर्शन देते रहते हैं। ज्ञानता के वजह से हम इस चीज़ को गहराई से नहीं जान पाते, ना ही समझ पाते हैं। दर्शन देने का अर्थ यह होता है कि जब हम देवी देवताओं का आराधना और सेवा करते हैं तो वह हमें किसी न किसी रूप में लाभ देना चाहते हैं। कभी-कभी हमारा जीवन नॉर्मल सा चलता रहता है और कभी-कभी धीरे से देवी देवताओं की तरफ हमारा मन बहुत ही ज़्यादा आकर्षित हो जाता है और हम आस्था पूजा में बहुत ज़्यादा जुड़ जाते हैं। तो दोस्तों, यह हमारे पूर्व जन्म का फल होता है। हम पूर्व जन्म में देवी देवताओं से जुड़े रहते हैं और वही देवी देवता हमें इस समय फल देना चाहते हैं। इसी रूप में हमें देवी देवता दर्शन प्रदान करते हैं। खासकर हमें स्वप्न के माध्यम से सबसे ज़्यादा दर्शन देखने को मिलता है। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसे संकेत दिखाई दे तो आप उस संकेत को समझें और उसका पूर्ण रूप से लाभ उठाएं, जो आपके जीवन में बहुत ही लाभकारी होगा। यदि आपको कोई दैविक शक्तियाँ मिलती है तो उस दैविक शक्ति को आप प्राप्त करके आप लोगों का कल्याण करें। आपको दैविक शक्तियाँ प्राप्त होने के लिए काफ़ी भटकना नहीं पड़ेगा, आपको स्वयं ही रास्ता प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों, दी गई हुई जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय महाकाली लिखना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद मित्रों।